सीबीआई ने मुजफ्फरपुर महापाप मामले में आज बिहार के कई ठिकानों पर एक साथ रेड डाली है। इसमें पटना, मुजफ्फरपुर और बेगूसराय शामिल हैं। हम आपको जो तस्वीरें दिखा रहे हैं ये मुजफ्फरपुर की तस्वीरें हैं। मुजफ्फरपुर में ब्रजेश ठाकुर के इस होटल पर सीबीआई ने रेड किया है। इसके साथ ही साथ उसके कई करीबियों के पास भी सीबीआई पहुंची है, उनके घर पहुंची है और मुजफ्फरपुर महापाप मामले में तहकीकात कर रही है। मुजफ्फरपुर के ब्रह्मपुरा में महापाप के मुख्य आरोपी ब्रजेश ठाकुर के करीबी लोगों के यहाँ सीबीआई पहुंची है। इनमें ritesh, अनुपम और मनोज कुमार के घर पर सीबीआई की टीम मौजूद है। घर की तलाशी ली जा रही है, वहीं पूछताछ का सिलसिला भी चल रहा है। सीबीआई के अधिकारी लोकल पुलिस की सपोर्ट से रेड करने पहुंचे हैं। इसके साथ ही साथ मुजफ्फरपुर में ही ब्रजेश ठाकुर के होटल को भी सीबीआई ने टारगेट किया है। सीबीआई मुजफ्फरपुर के होटल आरएम पैलेस में छापेमारी करने पहुंची है। होटल के मैनेजर और स्टाफ से भी पूछताछ की जा रही है। बताया जा रहा है कि सीबीआई को एक साथ कई ठिकानों पर लीड मिली थी, जिसके बाद ये बड़ी कार्रवाई की गई है। तो कहीं ना कहीं ये माना जा रहा है कि सीबीआई जो कि जांच कर रही है मुजफ्फरपुर शेल्टर होम जो रेप केस हुआ था उसका, उसमें सीबीआई के हाथ जो लीड लगी है वो काफ़ी पुख्ता है। काफ़ी पुख्ता सबूतों के आधार पर वो इस छापेमारी को अंजाम दे रही है। पटना में एक्स मिनिस्टर मंजू वर्मा के घर पर जो छापेमारी की गई, उसके साथ ही साथ मंजू वर्मा और उनके पति चंद्रशेखर से लंबी पूछताछ हुई। माना जा रहा है कि दोनों से बहुत कड़े कड़े सवाल पूछे गए हैं। इसके साथ ही साथ मुजफ्फरपुर में भी दो लोगों के घर पर छापेमारी की गई और इसके साथ ही साथ एक एक होटल को भी सीबीआई ने खंगाला और बेगूसराय में उनके जो मंजू वर्मा है उनके पैतृक स्थान पे जो उनका आवास है वहाँ भी सीबीआई पहुंची। तो कुल मिलाकर के सीबीआई के पास कुछ ना कुछ ऐसा है जिसके आधार पर सीबीआई ने बड़ा एक्शन लिया है।